सीखे मैठ्स मज़े से कभी आपने रंगोली डिजाइन किया है इसमें भी तो बहुत सारे geometrical shapes यूज करते है तो चलो हम लोग समझ लेते हैं कि shapes क्या होते हैं geometry की शुरुवात कैसे हुई एक sharp pencil लेके एक dot आप paper पे बनाते है तो dot ही आपको point की idea देता है आसमान से जो stars हम लोग देखते है वो भी हमें points की idea देते है यह point ही geometry की शुरुवात जैसे की India map में दिली को locate करना है या बताना है कि तेलंगाना के map में हाइदराबाद को तो हम लोग point से बताते है point capital letter से बताया जाता है जैसे की point A, B, C यहां बताया गया है अगर इन्ही points को हम एक के बादे कैसे लगाएंगे तो हमें एक line segment मिलता है और इसके दो end points होते है अब इसी line segment को दोनों तरफ से बढ़ा जाए तो हमें मिलती है line यहा line A, B दी गए यह दोनों तरफ से बढ़ती रहती है line को कोई end point नहीं होता बचो सोचो तब क्या होगा जब हम लोग line segment को कि सिर्फ B की तरफ से बढ़ा है तो हमें जो मिलेगा वो ray A, B होगा जिसका एक तरफ end point होगा एक तरफ से नहीं जिसे किरन भी कहा जाता है जैसे सुरज की किरने torch light से निकलने वाली किरने क्या होगा यदि दो रेज एक point में मिल जाए जैसे कि इस picture में देख सकते है यहाँ O A and O B दो रेज है जिसे arms कहते है O point में ये मिल रहे है और इसे हम लोग vertex कहते है जिसे Caesar, घड़ी के दो काटों के beach का angle अब हम लोग angle के types देखते है पहला है acute angle जो less than 90 degree होता है next right angle जो की exact 90 degree होता है obtuse angle जो greater than 90 degree less than 180 degree होता है fourth है straight angle जो की exact 180 degree होता है next reflex angle जो की greater than 180 degree less than 360 degree full angle exact 360 degree होता है बच्चों अगर हम three line segments को जोड देंगे तो हमें triangle मिलेगा जिसके three sides and three angles होते है अब हम लोग इसके types देखेंगे types of triangles based on angles first होता है acute angle triangle जिसमें तीनो angles 90 degree से छोटे होते है दूसरा है right angle triangle जिसमें एक angle right angle होता है तीसरा obtuse angle triangle जिसमें एक 90 degree से बड़ा होता है अब देखते हैं types of triangles based on sides यहां first type आता है equilateral जिसमें तीनो sides equal होती है दूसरा isosless जिसमें दो sides equal होती है और तीसरा skelling triangle होता है जिसमें कोई sides किसी से matchने तीनो sides अलग होती है अगर हम four line segments को जोडते है तो हमें figure मिलेगी वो quadrilateral होती है वो इभी चार side वाली figure को quadrilateral कहते है उसके बहुत सारे type होते है first rectangle जिसमें opposite side equal होती है angle 90 degree फिर होता है square जिसमें all sides are equal और angle 90 degree होता है वैसे ही rombos, kite, parallelogram उसके बहुत सारे type में जब लोग 5 side वाली figure देखेंगे जिसे pentagon कहा जाता है 6 side वाली hexagon होती है 7 sides अगर होते है तो hiptagon 8 side वाली figure को octagon 9 side वाली figure को nanogon और जिसको 10 sides होती है उसको dekagon कहा जाता है तो है ना ये interesting तो अभी तक हमने देखा कि हम जैसे जैसे एक line segment add करते गए figure में हमें दूसरी एक नई figure मिलती गई अभी तक हमने ऐसे shapes और figures देखे जिसकी sides and angles होते है अब हम लोग ऐसी figure देखेंगे जिसकी ना ही कोई side है और ना ही कोई angle है गेस करो हाँ आपने सही गेस किया वो figure है circle तो अभी हम लोग circle के बारे में पढ़ेंगे एक bangle लेके आप paper पे draw करते हो तो वो बनता है circle हमारे घर में ही कितने सारे examples मिलेंगे ममे की गोल गोल रोटी का shape plate का shape पापा की घड़ी का dial का shape दिदी की bangles भाया की बाई का tire का shape यह सब circle ही तो है चलो हम लोग अब circle के parts देखते हैं center of a circle उसके बाद radius of a circle diameter of a circle then circumference of a circle और उसके बाद आता है chord of a circle तो बच्चो कैसी लगे आपको basic geometry last में मैं आपको एक important बात बताती हूँ father of geometry Euclide को कहा चाता है वो एक great mathematician थे उनकी geometry को Euclidean geometry कहते है तो आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा आप उसको जरूर शेर करें लाइक और सब्सक्राइब करना भी मत भूलिए Thank you Thanks for watching